Hello friends, मैं प्रमीला I N D chef में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बोड़ो की सब्ज़ी कुछ अलग और नए तरीके से। तो जान लेते हैं फ्रेंड्स, हमें बोड़ो से क्या-क्या मिलता है। बोड़ो खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं फ्रेंड्स, जैसे विटामिन्स मिलते हैं हमें, विटामिन डी मिलती है, सी मिलती है, ई मिलती है, पोटेशियम मिलते हैं, इससे वज़न भी कम होता है फ्रेंड्स। बहुत सारे गुण है इसके। पहले बोड़ो की हम क्या करेंगे, कद्दूकस करेंगे। इस तरह से बारीक कद्दूकस कर लेंगे फ्रेंड्स। ये हमने लिया है चना दाल, भिगो कर हमने तीन घंटे पहले रख लिया था फ्रेंड्स। इसका पानी छान लेंगे। छानने के बाद क्या करना है, इसे हम इस तरह से मिक्सी जार में ग्राइंडर कर लेंगे। देख पा रहे होंगे हमने ग्राइंडर करके कुछ इस तरह से दाल को लिया है। वीडियो बड़ी ना हो जाए इसलिए हमने कम दिखाया है फ्रेंड्स। इस तरह से दाल को पीस के एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये हमारा कद्दूकस किया हुआ बोड़ो है, इसके अंदर डाल लेना है। इसे आप स्नैक्स भी बना सकते हो फ्रेंड्स। ये हमने डाला आधा टेबल स्पून से कम हल्दी, गरम मसाला आधा टेबल स्पून से कम, लाल मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक डालना है। सभी को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। हाथों से हाथों को धो के साफ कर लेना है, फिर इसे मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स शुरू से लेके लास्ट तक इस रेसिपी को देखना। इसे हम सुबह शाम के लिए, नाश्ते के लिए, चाय के साथ आप बना सकते हो। इससे नाश्ता बहुत ही बेहतरीन फ्रेंड्स, कम तेल में। और इसे हम टेस्टी और अनोखी तरह से सब्जी भी बना के तैयार करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक आप जब देखोगे तो भी समझ में आपको आएगा। पहले इस तरह से हम देख पा रहे होंगे कैसे हम बना रहे हैं। इस तरह से रोल बना के तैयार करेंगे। तो ऐसे ही रोल बना के सभी को तैयार कर लेते हैं। पहले गैस को जला लेंगे। गैस जला के फ्रेंड एक रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में हमने पकौड़े तले थे फ्रेंड्स, हमने वही कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। ये हमारी लोहे की कढ़ाई है। तो इसमें थोड़े से तेल लगे हुए हैं फ्रेंड्स, ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। इसमें करीब दो टेबल स्पून तेल लगे हैं, यानी कढ़ाई के अंदर थे तो हमने ऐसे रोल बना के सारे डाल दिए हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखते हुए इसे हमें पकाना है। इसे ढक के नहीं पकाएंगे, ऐसे ही खुला पकाएंगे। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं कि इसे दूसरे तरफ रख लेते हैं और इससे और भी मसाले वगैरह हम तैयार कर लेते हैं सब्जी बनाने के लिए। इसे पाँच से सात मिनट के बाद ही हम पलटेंगे। देख पा रहे होंगे ज़्यादा तेल हमें नहीं डालना है। अब देख पा रहे होंगे इस तरह से सुनहरा होने के बाद हम पलट लेंगे। ऐसे ही पलटेंगे, इसे अलट पलट के हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए।
अब हम दूसरी कढ़ाई रखेंगे। ये हमने कढ़ाई को रख लिया है। अब इसके अंदर डालेंगे सरसों का तेल दो टेबल स्पून। तेल को करेंगे अच्छा सा गरम। गरम करने के बाद अब इसका हम तड़का तैयार करेंगे। ये हमने हींग लिया है, लौंग लिया है, इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, जीरा, बड़ी इलायची, सभी को तड़के में डाल लेंगे। इससे क्या है, ये सब्जी का टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट आएगा फ्रेंड्स। इसे बनाते समय ज़रूर इस्तेमाल करना। इसे सुनहरा होने तक पका लेंगे। बारीक कटा हुआ डालेंगे दो प्याज। प्याज को सुनहरा होने तक चलाते हुए इसे भूनना है फ्रेंड्स। जितना आप चलाते हुए सुनहरा होने तक भूनेंगे उतना ही स्वादिष्ट सब्जी बनके आपकी तैयार होगी। देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, ज़्यादा जलाना नहीं है, इसी तरह से सुनहरा होने तक इसे पकाना है। अब इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट, यानी हमने मिक्सी जार में टमाटर को पीस के एक टमाटर का प्योरी बना के तैयार कर लिया है। इसे लगातार दो मिनट तक चलाते हुए इसे हमने भून लिया है। अब इसके अंदर डालेंगे कुछ मसाले। तो आधा टेबल स्पून डाला हमने हल्दी। अब इसके अंदर डाला हमने एक टेबल स्पून गरम मसाला घर के बने हुए, आधा टेबल स्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। डाल के इसे अच्छे से भूनेंगे फ्रेंड, जब तक ये हमारे मसाले तेल ना छोड़ने लगे। तो सब्जी बनाने का ये बहुत बेस्ट तरीका है। जब भी आप सब्जी बनाएं तो मसाले को अच्छे से भुनें। जितना ही आप गैस को स्लो करते हुए मसाले को भूनोगे ना, उतना ही आपका स्वादिष्ट सब्जी बनके तैयार होगी। तो फ्रेंड्स देख पा रहे होंगे ये हमारे मसाले तेल छोड़ने लगे हैं, हमने इतना भुना है। अब, अब मसाले के अंदर डालेंगे पानी फ्रेंड्स। देख पा रहे होंगे ग्रेवी जितना आपको लेना है, मोटा या पतला आप उतना ले सकते हो। ये हमने पानी डाल लिया है और इसे अच्छे से चलाते हुए इसके अंदर पानी का इस्तेमाल करना है फ्रेंड्स, ताकि हमारे जो मसाले हैं कढ़ाई के अंदर ना चिपके। पानी डालने के बाद डालेंगे अब नमक टेस्ट के अनुसार। ये हमारे जो हमने बीन्स का यानी बोरो का जो हमने ये चने दाल का रोल बनाया था वो भी हमारा पक के तैयार हो गया। तो आप इसे स्नैक्स के तो दौर में खा सकते हो फ्रेंड्स। जब आप चाय बनाते हो स्नैक्स के साथ, आप जैसे चाय के साथ ये ले सकते हो और ये सब्जी भी बना सकते हो। तो खाने में बहुत स्वादिष्ट है फ्रेंड्स और इसे ज़रूर ट्राई करना। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो फ्रेंड इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बॉयल करके इसे पाँच मिनट तक इसे पकाएंगे सब्जी को। देख पा रहे होंगे पाँच मिनट हो गए हैं, ये सब्जी हमारी पक के तैयार हो गई है फ्रेंड्स। देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह से सब्जी हमारी पकी है।
आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, दाल चावल के साथ इसे आप खा सकते हो फ्रेंड्स। खाने में बहुत स्वादिष्ट है। इसे एक बर्तन में हम निकाल लेते हैं। देखो फ्रेंड्स, कैसा दिखने में ये हमारा लग रहा है। इसके आगे चिकन मछली सब फेल है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। ये प्रोटीन से भरपूर है, फाइबर से भी भरपूर है। पोटेशियम, कैल्शियम, विटामिन सब की कमी दूर करेगी फ्रेंड्स। फिर मिलेंगे आपके साथ नई रेसिपी में। Bye bye.